आज मैं बनाऊंगी 38 इंच ब्लाउज़ में डिज़ाइन। इसका जो चेस्ट है वो 38 इंच है। यहाँ पे मैंने ब्लाउज़ और अस्तर का कपड़ा कट करके ले लिया है। कपड़ा मैंने डबल फोल्ड पे कट किया है। बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान तरीके से मैं बताऊंगी ब्लाउज़। तो इसका जो माप है वो मैं बता देती हूँ। इसकी लंबाई साढ़े चौदह इंच तैयार है, एक इंच प्लस करके साढ़े पंद्रह इंच लिया है। इसका जो शोल्डर है वो साढ़े पाँच इंच है। आर्म होल इसका छः इंच लिया है मैंने। और इसका जो चेस्ट है तैयार साढ़े नौ इंच है, इसमें डेढ़ इंच प्लस करके ग्यारह इंच मैंने लिया हुआ है। और कमर तैयार आठ इंच है, इसमें दो इंच प्लस करके दस इंच कमर लिया है मैंने। ऊपर से ओपन गला ढाई इंच लिया है। गले की जो लंबाई है वो दस इंच ली है मैंने, साढ़े नौ तैयार से ही है। नीचे से ओपन गला तीन इंच लिया है। और अभी मैं यहाँ पे गले का शेप दे दूँगी। ब्लाउज़ का कपड़ा हटा दूँगी और अस्तर के कपड़े में गले को कट करके ले लूँगी। गला हमारा कट करके हो गया है और अभी हम
अभी हम इसे ब्लाउज़ के कपड़े में अटैच करेंगे अस्तर को। उसके बाद हम ब्लाउज़ के कपड़े में गला कट करेंगे। तो यहाँ पे मैं पिन लगा करके ले लूँगी दोनों साइड में और यहाँ से सिलाई लगाते हुए अस्तर के कपड़े को अटैच करेंगे। अच्छे से गले के शेप में सिलाई लगाते हुए अटैच करना है हमको। यहाँ पे मैंने सिलाई लगा करके ले लिया है। तो यहाँ से हम गले को अभी कट कर लेंगे। ब्लाउज़ का जो कपड़ा हमारा रह गया था उसको हमें कट कर लेना है और पिन को मैं निकाल दूँगी और यहाँ पे थोड़ी थोड़ी दूर पे कट लगा दूँगी। अभी हम इसे पलट करके एक सिलाई लगाएंगे। अस्तर के ऊपर हमें लगाना है, ब्लाउज़ के कपड़े पे नहीं लगाना है, एकदम कॉर्नर पे अच्छे से घुमा करके इससे गला हमारा अच्छे से बैठ जाएगा और इसका जो शेप है गले का बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरीके से हम सिलाई लगा करके ले लेंगे। एकदम कॉर्नर के ऊपर हमें यहाँ पे सिलाई लगाना है। अभी हमारा सिलाई लगा करके हो गया है। अभी हम अस्तर को पलट करके अंदर की साइड में कर देंगे और गले के ऊपर अच्छे से फिनिशिंग के साथ में यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे ताकि अच्छे से हमारा गला बैठ जाए। अच्छे से एक बराबर करते जाएंगे।
और सिलाई लगा करके ले लेना है पूरे गले के ऊपर। अच्छे से शेप में घुमा करके। देखिए अभी हमारा यहाँ पे सिलाई लगा करके हो गया है। और अभी इसको पलट करके मैं यहाँ से सिलाई लगाते हुए अस्तर को अटैच कर लूँगी। अच्छे से एक बराबर करना है हमें। हाथ से अच्छे से प्रेस करते जाएंगे और पूरे अस्तर को हम ब्लाउज़ के कपड़े में अटैच कर लेंगे। इस तरफ से घुमा करके भी अच्छे से सिलाई लगाते हुए सीधा करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। इस तरीके से अच्छे से हाथ से प्रेस करते जाना है ताकि कपड़े में हमारे बिल्कुल भी फुगा वगैरह ना आए ब्लाउज़ में। और अच्छे से सिलाई लगा करके ले लेंगे। देखिए अभी हमारा अस्तर अटैच करके हो गया है। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो सब मैं कट कर लूँगी। सारा कपड़ा मैंने कट करके ले लिया है और अभी मैं यहाँ पे टक्स लगा लूँगी। दूसरे साइड में भी टक्स लगा लूँगी। इसको हाथ से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। अभी मैं यहाँ पे फ्रिल बनाऊंगी। फ्रिल बनाने के लिए मैंने दो इंच चौड़ी पट्टी कट करके ली है। चौड़ाई में दो इंच लिया है मैंने। और इस तरीके से इसको फोल्ड करते हुए किनारे पे एक सिलाई लगा लेंगे। पूरी पट्टी को इसी तरीके से हमें सिलाई लगा करके ले लेना है। देखिए मैंने पूरी पट्टी में इसी तरीके से सिलाई लगाई है। और अभी हम यहाँ पे प्लेट लगाते हुए फ्रिल बनाएंगे। अच्छे से एक बराबर प्लेट लगाते जाना है और प्लेट बना करके ले लेना है। आप चाहिए तो और भी चौड़ी पट्टी ले सकते हैं और चाहिए तो कम भी ले सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से प्लेट लगाते हुए मैं पूरा फ्रिल बना करके ले लूँगी इस तरीके से। देखिए मैंने सारा बना लिया है। अभी मेरी जो पट्टी है पूरा फ्रिल बना करके हो गया है। ये देखिए हमारा फ्रिल एकदम रेडी है। यहाँ पे जो धागे वगैरह निकले हैं वो सब कट कर लूँगी। और अभी हम यहाँ पे कमर पे पट्टी लगा लेंगे। सीधे सिलाई लगाते हुए पट्टी को अटैच कर लूँगी। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसको कट कर दूँगी और पट्टी को फोल्ड करके दूसरे साइड में पट्टी के थोड़ा सा फोल्ड करके वहाँ पे भी एक सिलाई लगा लूँगी। अभी हमारा सिलाई लगा करके हो गया है। पट्टी को अंदर के साइड में फोल्ड करूँगी और ऊपर से एक सिलाई लगा दूँगी अच्छे से फिनिशिंग के साथ में। अच्छे से हाथ से एक बराबर करते जाएंगे और सिलाई लगा करके ले लेंगे। पट्टी हमारी अंदर चली जाएगी।
और अभी मैं यहाँ पे बड़ी वाली एक सिलाई लगा दूँगी, बाद में मैं यहाँ पे हाथ से हेमिंग करूँगी, तुरपाई जिसे बोलते हैं। अभी हमारा पट्टी लगा करके हो गया है तो हम ब्लाउज़ को इस एक बराबर रखेंगे और बीच का हिस्सा निकाल करके ले लेंगे अच्छे से, ताकि हमारा सीधा डिज़ाइन आए। थोड़ा सा निशान लगा करके ले लेंगे यहाँ पे, देखिए। और यहाँ से एक शेप दे देंगे इस तरीके से। और दूसरा हिस्सा पलट करके इसे हाथ से हम प्रेस करेंगे तो जो हमने शेप दिया है वो दूसरे साइड में भी आ जाएगा और उसको हम इस तरीके से डाक करके ले लेंगे। और अभी हम यहाँ पे फ्रिल लगाएँगे। इस तरीके से फ्रिल को रखूँगी मैं गले के जो निचले हिस्सा, निचला हिस्सा है उस पर और यहाँ पे सिलाई लगाते हुए अच्छे से हम फ्रिल को अटैच कर लेंगे। अच्छे से शेप देते हुए हमें यहाँ पे लगाना है। जो गले का शेप दिया है उसी शेप में हम यहाँ पे फ्रिल को लगाएंगे। यहाँ से हम इसे लॉक कर लेंगे और इसको हम निकाल करके एक्स्ट्रा जो फ्रिल है उसको हम कट कर लेंगे। और अभी हम दूसरी बार यहाँ पे लगाएंगे थोड़ी दूरी पे इस तरीके से। यहाँ पे भी हमें शेप में ही लगाना है, जिस शेप में हमने ऊपर वाला लगाया है उसी शेप में नीचे वाला भी लगाऊंगी। अच्छे से यहाँ पे शेप दे देना है हमें और इस तरीके से यहाँ तक लगा करके ले लूँगी। यहाँ पे भी मैं लॉक करके ले लूँगी और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा है उसको मैं कट कर लूँगी थोड़ा सा। और अभी हमारा ये फ्रिल लगा करके हो गया है। यहाँ पे जो धागे वगैरह हैं उसको मैं कट कर लूँगी। और यहाँ पे मैं लेस लगाऊंगी। यहाँ पे मैंने रेड और येलो कलर का लेस लिया है। Red yellow golden colour mix है इसमें। और इस तरीके से जो हमारा फ्रिल वाला हिस्सा ओपन है उसके ऊपर रखते हुए हमें उसे कवर कर देना है और उसी शेप में हमको लेस को लगाना है। जिस शेप में हमने फ्रिल को लगाया है उसी शेप में हम लेस को यहाँ पे अच्छे से अटैच कर लेंगे। और यहाँ से घुमा करके हम लेस के दूसरे साइड में भी सिलाई लगा देंगे। अच्छे से लेस हमारा बैठ जाएगा। यहाँ से हम निकाल करके ले लेंगे। अभी ऊपर वाले हिस्से में हमारा लेस लगा करके हो गया है। अभी हम इसी तरीके से यहाँ नीचे भी लगाएंगे। अच्छे से फिनिशिंग के साथ में सिलाई लगाना है यहाँ पे। यहाँ पे भी शेप देते हुए हम लेस को लगाएंगे।
यहाँ से हम घुमा करके लेस के दूसरे साइड में भी सिलाई लगा लेंगे ताकि लेस हमारा अच्छे से बैठ जाए। देखिए अभी हमारा लेस लगा करके हो गया है, यहाँ से मैं कट कर लूँगी। और अभी यहाँ पे सब हमें छांट करके अच्छे से कट करके बराबर कर लेना है दोनों साइड में, फिर हम यहाँ पे लेस लगाएंगे। देखिए मैंने अच्छे से कट करके ले लिया है और अभी यहाँ से हम गले में लेस लगाता, लगाते हुए नीचे की तरफ जाएंगे। एक साइड से सिलाई लगाते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ में यहाँ पे जो हमने फ्रिल लगाया है और लेस लगाया है उसके ऊपर से हमको लेना है, अच्छे से कवर कर देंगे हम। और यहाँ से उसके ऊपर से घुमाते हुए हम लेस को इस साइड में जो हमने शेप दिया है उसके इधर ऊपर से लगाते हुए हम ले जाएंगे। भी यहाँ से हम घुमा करके दूसरे साइड में भी सिलाई लगा लेंगे लेस के, और एक्स्ट्रा लेस को मैं कट कर लूँगी। देखिए इस तरीके से दोनों साइड में सिलाई लगा करके अटैच कर लिया है लेस को। और अभी हम इसी तरीके से यहाँ पे भी लेस को लगाएंगे, यहाँ से लगाना स्टार्ट करेंगे हम। अच्छे से फ्रिल और लेस का जो ओपन हिस्सा है उसको कवर करते जाएंगे लेस से हम, और फिनिशिंग के साथ में सिलाई लगाते हुए अच्छे से, जैसे उस साइड में हमने लगाया है सेम उसी तरीके से इस साइड में भी हम लेस को सिलाई लगा करके अटैच कर लेंगे। इसको घुमा करके हम लेस के दूसरे साइड में भी सिलाई लगा देंगे और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा लेस है उसको भी मैं कट कर लूँगी। देखिए अभी हमारा लेस लगा करके हो गया है। अभी हमारा डिज़ाइन बन करके रेडी है। आप चाहिए तो कमर पे भी लेस को लगा सकते हैं, मैं यहाँ पे नहीं लगा रही हूँ। तो आप चाहिए तो कमर पे भी लेस को लगा सकते हैं, सीधा अटैच कर सकते हैं। और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा है वो सब मैं कट कर दूँगी धागे वगैरह, और हमारा डिज़ाइन बन करके रेडी है। आप यहाँ पे नॉट लगा सकते हैं, मैं बाद में इसमें नॉट लगाऊंगी। बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन है, इसे किसी भी साइज़ के ब्लाउज़ में आप बना सकते हैं बहुत ही आसानी से, और बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन मैंने बनाया है यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं।
आपको इसे बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। फ्रिल आप अपने हिसाब से चौड़ा और पतला कर सकते हैं। मैंने दो इंच चौड़ा यहाँ पे बनाया था, तो आप चाहिए तो कम या ज़्यादा तीन इंच का भी ले सकते हैं और ढाई इंच का भी ले सकते हैं। तो आपको जैसे अच्छा लगे उस हिसाब से आप फ्रिल बना करके यहाँ पे लगा सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, कमेंट करके बताना। आगे और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।